Hello my dear students, welcome to our YouTube channel Mount Paradise Public School. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। और आज की इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं english रीडिंग बुक जो क्लास थ्री की है। आप ये सामने देख सकते हैं, यह क्लास थ्री की रीडिंग बुक है। इसके हम लोग फर्स्ट चैप्टर को अच्छे से आज रेडी करेंगे और इसका फुल Explanation आपको हिंदी के साथ समझाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए समय को वेस्ट ना करते हुए आज का अपना क्लास स्टार्ट करते हुए सभी बच्चे इस लेक्चर को ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला क्लास। तो आज के पहला क्लास का चैप्टर है I wonder, एक पोएम है। देखिए हमारा फर्स्ट क्लास है I wonder, जो क्या है, एक पोएम है। आई मतलब होता है मैं और वंडर मतलब होता है आश्चर्यचकित। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Sometimes I really wonder when I sit near a lake, what is in the water, is it real or fake? It slides, it glides, when I move it hides. I wonder if it's the moon as I don't see it at noon. कहने का मतलब है समटाइम्स I really wonder, कुछ समय मैं यह सच में आश्चर्यचकित हो जाता हूँ, मतलब रियली मतलब वास्तव में ही मैं आश्चर्यचकित हो जाता हूँ। When I sit near a lake, जब मैं किसी लेक के नज़दीक बैठता हूँ। What is in the water, और सोचता हूँ कि पानी में क्या है। Is it real और फेक, क्या सच में है या यह झूठ है। It slide it glides, जो हमेशा यह क्या कर सकती है, फिसलते रहती है और एक ग्लाइड्स करती रहती है। When I move it hides, और जब मैं वहाँ से उठकर चला जाता हूँ तो it hides मतलब वो छुपा लेती है। I wonder if it's the moon, और कहीं मैं यह सोचने लगता हूँ कि क्या मून है, as I don't see at noon, और जिसे हम लोग दिन के समय में देख नहीं सकते हैं। मतलब कि ये पोएम कह रहा है कि सम टाइम मतलब कुछ समय मैं सोचता हूँ जब बैठता हूँ नदी के नज़दीक, झरने के नज़दीक, लेक मतलब झरने के नज़दीक, तो सोचते रहता हूँ कि पानी के अंदर क्या है, क्या पानी सच में है या फेक है, जो स्लाइड्स और ग्लाइड करते रहती हैं। When I move it hides, और जब मैं वहाँ से चला जाता हूँ तो ये क्या हो जाती है, उसको छुपा लेती हैं। और कभी-कभी मैं तो ये भी सोचता हूँ क्या चंद्रमा सच में है, लेकिन हम ये दिन के समय में दिखाई क्यों नहीं देता। ऐसे यह बच्चा सोच रहा है, ऐसे यह बच्चा सोचा, देखो पानी को हाथ में उठाया हुआ है बच्चा, और जैसे ही इसको हम पकड़ने की कोशिश करेंगे अब क्या हो जाता है, स्लाइड हो जाती है और ग्लाइड हो जाती है। और जैसे ही वो वहाँ से उठकर चला जाता है वो वहाँ किसका कर लेती है, उसको छिपा लेती है। तो आप इस पोएम को अच्छे से दो तीन बार रीड कीजिएगा तो ये पोएम बहुत ही छोटा सा है, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपना कोई भी दिक्कत हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए तो इस चैप्टर का हम लोग को एक्सरसाइज टाइम देखते हैं। तो एक्सरसाइज टाइम में देखते हैं when I near a lake, तो फर्स्ट ऑप्शन है जंप, बी ए सिट, सी स्टैंड। तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, बी होगा सिट, क्योंकि जब मैं नदी के नज़दीक बैठता हूँ, सिट नियर अ लेक। तो ऐसे ही सारी क्वेश्चन है, बहुत ईजी है, आप इसको अच्छे से कीजिएगा और कोई भी क्वेश्चन का डाउट हो जो आपको नहीं है तो हमें कमेंट में बताइएगा, मैं आपको क्वेश्चन का ये डाउट सॉल्व करने का प्रयास करूँगा। चलिए यहीं तक अपना क्लास आज का रखते हैं और कल के क्लास में हम लोग बात करेंगे क्लास थ्री के chapter two talk type turtle, मतलब कि बातूनी कछुआ। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।